Now the question number 123 in guess the output. यदि हम यहाँ पर देखें तो हमको एक क्लास मिल रही है दादा के नाम की, और दादा नाम की क्लास के अंदर एक मेथड है दादा के नाम की, डेट मीन्स ये क्या है, कंस्ट्रक्टर। जब क्लास का नेम और मेथड का नेम सेम हो तो क्या कहलाता है, कंस्ट्रक्टर। ठीक इसी तरीके से हमको एक क्लास मिल रही है पापा के नाम की, और पापा नाम की क्लास के अंदर भी एक कंस्ट्रक्टर है। साथ ही पापा नाम की क्लास ने इनहेरिट किया हुआ है दादा नाम की क्लास को। हमको एक क्लास मिल रही है पोता के नाम की, पोता नाम की क्लास के अंदर भी एक कंस्ट्रक्टर है और पोता नाम की क्लास ने इनहेरिट किया है पापा नाम की क्लास को। यदि हम यहाँ पर और देखें तो हमको यहाँ पर शो हो रहा है एक क्लास और, उस क्लास का नाम है चाइल्ड। ओके, और चाइल्ड नाम की क्लास के अंदर मेन मेथड है और चाइल्ड क्लास ने किसी को इनहेरिट नहीं किया है। सो यदि हम देखें कंट्रोल स्टार्ट होगा मेन फंक्शन से, तो मेन फंक्शन के अंदर फर्स्ट लाइन क्या बोल रही है, न्यू पोता, मीन्स यहाँ पे कंस्ट्रक्टर को कॉल किया गया है। अब कंस्ट्रक्टर कॉल किया मीन्स कौन सी क्लास का कंस्ट्रक्टर, पोता नाम की क्लास का कंस्ट्रक्टर। तो यहाँ पर पोता नाम की क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ है। लेकिन हमको क्या ध्यान देना है कि पोता नाम की क्लास ने इनहेरिट करके रखा हुआ है पापा नाम की क्लास को, और पेरेंट क्लास का कंस्ट्रक्टर ऑटोमेटिकली पहले कॉल होता है चाइल्ड क्लास के कंस्ट्रक्टर के। डेट मीन्स पापा नाम की क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। लेकिन पापा नाम की क्लास में हमको एक बात का ध्यान देना है कि पापा नाम की क्लास ने इनहेरिट करके रखा है दादा नाम की क्लास को। डेट मीन्स पापा नाम की क्लास के कंस्ट्रक्टर से पहले दादा नाम की क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। और दादा नाम की क्लास के कंस्ट्रक्टर में क्या प्रिंट हो रहा है, ए। तो यहाँ पर आउटपुट में पहले क्या आ जाएगा, ए। चूंकि प्रिंट एल एन स्टेटमेंट का यूज़ किया गया है, डेट मीन्स ए के बाद में एक कर्सर नीचे आ जाएंगे। अब दादा नाम की क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल हो गया तो कंट्रोल वापस कहाँ जाएगा, पापा नाम की क्लास के कंस्ट्रक्टर के पास। और जब यह कंस्ट्रक्टर कॉल होगा तो यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, बी, तो यहाँ पर आ जाएगा बी। और यहाँ पर भी प्रिंट एल एन का यूज़ किया गया है, डेट मीन्स एक कर्सर नीचे आ जाओ न्यू लाइन के लिए। अब कॉल होगा पोता नाम की क्लास का कंस्ट्रक्टर और यहाँ पर क्या प्रिंट हो रहा है, सी। यहाँ पर प्रिंट हो गया सी। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि पेरेंट क्लास का कंस्ट्रक्टर पहले कॉल होता है, वो भी ऑटोमेटिकली कॉल होता है, और हमें आउटपुट क्या मिला यहाँ पर, ए बी सी।